स्वागत है आप सभी के एक बार फिर आज के ताजा मौसम समाचार में आपको तादे मौसम को लेकर अभी अभी उत्तरप्रद्य से एक बड़ी ख़वरारी कि आज से करवर लेगा मौसम लू से मिलेगी रहात इन इलाखों में आधी वारिच का असार तो चलिए जानती के उत्तरप्रद्य समेथ किनके राजों में हैं आधी वारिच का असार इस वीडियों देंगा हम आपको पूरी जानकारी वीडियो को बिल्कुल इसकिपना करें एंड तक देखें और आपने भ भारत तक पहुंच जाएंगी भारती मौसम विबाग के मुताबिक यूपी दिल्ली पंजाब और हर्याना में अगले तीन दूनों तक आधी चलने के आसार हैं कहीं कहीं गरत के साथ छीटे भी पढ़ेंगे कुछ इलाकों में आचानक तेज़वाज चल सकती हैं जिनकी दिलाओ की बज़े से उत्तर पच्छमी इलाकों में अगले दो त्री दिनों तक अधिक्तम तापमान में दो से पाज डिगरी की गिराप अटा सकती हैं मद्द और पूरवी भारत के अलावा गुजराद महराश्ट में पारा तीन से दो डिगरी नीचे आ सकता है मौसम वाक का कैना है कि बंगाली खाडी और पूरवत्तर से आने वाली हवाव की बज़े से अगले पाज दिरों तक विहार जारखन बंगाल हो लुजरा में तेज आंधी आ सकती हैं और गरत के साथ चीनटे पल सकती हैं आई-एमडी ने बता है कि बैस्टन डिस्टरबंज की बज़े से हिमांचल प्रिदे सुत्रखन जम्मु कस्मीर से आपको दाने की तेज हवाव चलेंगी हालकी से मद्दम दर्ज की बारिस हो सकती है इसके बाद आपको दाने की कुछ हिलाकों में तेज हवाव के साथ अच कई तेज बारिस भी होगी ओधर दक्षण अंडवान सागर में चक्रबाती हवाव को सिट्ब मर रहा है इससे तेज हवाव के बीच भारी बारिस की संभावना है वीडियो के आखिर में आपको दाने की स्काइमेट के मुताबिक एक ताजम पच्छिमी विक्चोव पच्छ करने में साइख हो सकती है वैसे तो आपको दाने की इस महीने उत्तर पच्छिम और मद्भारत के सबसे गर्म महीनों में एक माना जाता है इस साल अपरेल का महीना आपको दाने की उत्तर पच्छिम और मद्भारत के लिए पिछले 112 सालों में सबसे गर्म रहा बारिस ने भी इस बार बेरुखी दिखाई एक मार्श से 30 अफराल तक के बीच पूरे देश में 32 प्रिस्यत तक तो उत्तर पच्चिम भारत में 86 पिजदी तक बारिस की कमी दर्च की गई लेकिन अब पिरी मानसून का दिविदियों के बिज़े से इसमें थोड़ी राहत मिलने की संभाग ना है अंत में आपको दादे की मौसम बिवाक के अभी तक के अनुमान के मताबिक आपको दादे आज से मौसम का रुख वजल जाएगा और पचमी उपी से लेकर पूर्वी उपी तक कईजलों में अंधल और फिर बारिस का अनुमा लगाए गया है ठंडी हवाव को चलने से तापमान में गिराव अटाएगी और लू से निजाद मिल सकेगी उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडिया आपको पसंद आई होगी आई सी ही ताजतरी इन खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राब करें